नमशकर प्रियमित्रों मेरा नाम है गंगारामुर आप देख रहे हैं जोतिसोर समधान हमारे YouTube चाइनल में मैं आपका हरदिक स्वागत करता हूं दोस्तों महत्विस बात का नहीं है कि हम कितना तेज दोड़ते हैं जीवन में महत्विस बात का है कि हमारी दिशा क्या है चुकि हमारी दिशा ही हमारी दसा तै करती है जीवन में आप कितनी भी मेहनत करें कितना भी परिश्रम करें लेकिन अगर सही दिशा में आप मेहनत नहीं कर रहे तो आप कहीं भी नहीं पहुँचोगे दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपको अधा संपत्ति कैसे जीवन में प्राप्त की जा सकती है कौन से ऐसे उपाए हैं ऐसी विदिया हैं जिनके अपनाने से आप बहुत सारा धन जीवन में एकत्रित कर सकते हो यह आपको बताऊंगा दोस्तो हमारी जोतिस में शुक्र को देवी लक्षमी का स्वरूप माना जाता है और जिस व्यक्ति ने इस सुत्र को गंभेरता से समझ लिया एक्सेप्ट कर लिया उसको जीवन में पैसे की कोई कमी नहीं रहती आज की वीडियो में मैं आपको शुक्र देव के कुछ सटीक उपाय बताऊंगा जिन उपायों के करने से पहले ही महिने में पहले 40 दिनों में आपको आपके जीवन में बहुत बड़े परिवर्तन देखने को मिलेगे पूरी जानकारी आप तक पहुचाओंगा लेकिन इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ाओं मैं आपको बता दू जो 30 के दौरा अपनी समस्त परकार की समश्चाओं के समधान के लिए और दोस्तों बहुत अच्छी सरेणी के गवर्मेंट लेब सरेटिफाइड राशी रतन खरीदने के लिए आप हमसे संपरक कर सकते हैं मेरा फोन नंबर मेरा वोटसप नंबर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं दोस्तों हमारे यहां से सभी परकार के रतनों की अंगूठिया बनाकर सिद्ध पूजा पाठ करके देश विदेश में कोरियर के द्वारा भेड़ी जाती है तो चलिए विसमें आगे बढ़ते हैं प्रियमित्रों यदि आप धन कमाना चाहते हो आपके भाग्या में पैसा कुछ कम है आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा अर्निंग नहीं हो रही है तो आप शुक्रवार के दिन नियमित रूप से स्री सुक्त के पाठ करें और प्राते काल करें सुरियोदे से पहले पहले हैं सुरियोदे के समय आप स्री सुक्त के 16 मंत्र होते हैं स्री सुक्त के 11 पाठ कम से कम करें जिस समय आप स्री सुक्त के पाठ करें आपको लाल रंके उनियासन पर बैठना है और लाल रंके कोई वस्त्र धारन करके शर्ट टी-शर्ट जो भी हो बैठना है दोस्तो यह चमतकारिक प्रियोग है शुक्रवार को ग्यारा पाट करने हैं रोजाना सिरी सुकत का एक पाट यदि आप करेंगे और इसको कॉंटीनू करेंगे तो जीवन में आपको पैसे की कोई कमी नहीं रहेगी धन आने के सारे रास्ते अपने आप खुल जाएंगे नमबर दो शुक्रवार के दिन अंजली भर चावल ले करके शिविलिंग पर समर्पित करें उनको दोस्तों चमतकारिक प्रयोग है और जब उन चावलों को शिविलिंग पर चड़ाएं तो मंत्र बोले ओम द्राम द्रीम द्रोम सह सुक्राय नमे इस मंत्र को बोलते हुए आप बहुत सारे चावल ले जाएंगे वहाँ पर लेकिन दोनों अंजली भरके ऐसे जितने चावल जाद से जाद आपके अंजली में आएं वह शिविलिंग पर समर्पित करें और मंत्र पढ़ते रहें ओम द्राम द्रीम द्रोम सह सुक्राय नमे यह चमतकारिक प्रयोग है आपके जीवन में चाहे पैसे की जितने बड़े इस्तर पर कमी है आप परियास करने के बाद भी बार-बार टेंसन में है पैसे को लेकर कि यह प्रयोग करने से आपके घर में पैसे की कमी दूर होगी अनुभूत प्रयोग है दोस्तों धन प्राप्ति की इच्छा वाले व्यक्ति को शुक्रवार के दिन जर्वत मंद व्यक्ति को गरम कपडों का या रूई जो की रूई का रंग सफेद होता है रूई से बने हुई वस्तों का जर्वत मंद को दान करना चाहिए यह भी एक सटीक और शानदार उपाए है यदि आप चाहते हैं कि पैसे की तंगी बार-बार आपको परिसान न करें आपको नकचोटे है तो शुक्रवार के दिन आप वरत रखें, फलाहार करें अनग्रेहन न करें यदि आप कंप्लीट शुक्रवार के दिन वरत नहीं रख सकते तो कम से कम बारा वजे तक तो आप अनग्रेहन न करें फलाहार लें दो पहर बाद ही अनग्रेहन करें और शुक्रवार के दिन सिरिसुक्त का प्रियोग मैंने आपको बताया दोस्तों जबर दस्त प्रियोग है धन प्राप्ति की कामना से यह प्रियोग किया जाता है यदि आपके घर में सिरियंत्र है तो बहुत अच्छी बात है नहीं तो बाजार से एक तामबे का सिरियंत्र खरीद करके लाएं एक पलेट में रखें नियमित रूप से सिरियंत्र को इसनान कराएं अश्टगंद से तिलक करें और फिर सिरिसुखत का पाट करें चमतकारिक प मुझे पता है इस बात का मैं कनफर्म हूँ यहां पर कि आपको यह प्रियोग बहुत जादा फल परदान करेगा आपकी मुन किच्छाओं को पूरा करेगा काम ना करता हूँ दोस्तो आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी वीडियो को लाइक करें सेयर करें और सबस्क्राइब माई चाइनल मिलते रहेंगे ऐसी ही छोटी छोटी पर बहुत शांदार जानकारी के साथ भविश्य में भी वो मुस्कुराते हुए तब तक के ल हुआ है